तदा यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर भोति भारत अभ्युत्था नाम अधर्मस्य तदात्मा नम सुझाम्याँ परित्रानाय साधुनाम विनाशाय चदुष्कताः धर्मस्था पनार थाय संधवामी युगे यहां जो निलकंट यात्री निवास यहां तो अभी जाएंगे पुरुक्षेत्र देखने नमस्कार मित्रनो आज एक अगस्त आनि आज आपन फिरना रहो कुरुक्षेत्र हाओ ताम आज रूम आणि जाओ यहां पहुरु क कजो कि पहले घेलेशारं करें यहां रहां तो अभी बज़्े एक और कुरुक्षेत्र में कल हमने आंपर्मसरोर तो देक लिया लेकिन आज देखेंगे जोतिर जहां बगवान स्रीचुष्न ने अर्जुन को गीता का उबदेश किया था जोति सर और भीष्मकूल गीचे था तो पिछे था वो द्रोनाचार्य द्वार और अभी जो आप देख रहे हैं यह स्रीकृष्ण द्वार कुरुक्षेत्र विश्व विद्धाले का तो यहां से हमको पकड़नी बस अभी होटल से दूर आया हो मेंगा की और बस से हम जाएंगे हाँ हाँ तो पहवा रोड पे है जोती सर तो पहवा की बस में अभी जाना पड़ेगा हमको तो रेवले क्रॉसिंग क्रॉस करके फिर उस साइड जाएंगे और आप देख रहे हैं यहां हर जगह चोराय पे महाभायरत के कुछ तो भी निशान की तोर पे मूर्तिया लगाई हुई है आप देख सकते चोटे-चोटे मंदिर पुरुक्षेतर के और जो सामने है राव राजा तुलाराम सन 1857 का महानायक इस चोराय से यह जो रोड जाएगा वो जाएगा जाएगा जोती सर की तरह है तचला जाओ या जोती सर विर्थ और इसको जोती सर इसलही भी कहा जोती सर याने सरोर जोती याने ज्यान का भंडार है जहां पे ज्यान का भंडार का उगम हुआ वही है तो दोस्तों हम पहुच गए है जोती सर आप देख रहे हैं यह है जोती सर का प्रवेश्द्वार कर दो है प्राचीन वर्गत के पेड़ यहां नजर आ रहे हैं आप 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 यह प्राचीन श्यूमंदिर ब्रहारी आकरवनों के साक्षी का कुरुक्षेत्र का सबसे पुराना वटवुक्ष यह लग रहा है दोस्तों वटवुक्ष में ही बसा है यह श्यूमंदिर कि यह जो हे यहां रात को लाइट एंड है साउंड्सों होता है उसकी यह चल किया है और बहुतादू दोस्तों यह सरस्वती नदी के किनारे लेकिन जो सरस्वती नदी जो अभी लुप्त पराई हो चुकी है उस नदी के किर्णारे पे है जोती सरका पवितर तर्तिर था आप देख सकते हैं यह सरस्वती मंदीर गीता मंदीर और महाबारत की जाकिया सब के छोटे-छोटे मंदीर दुतराष्ट संजय द्रोनाचार दूर्यदन सुर्यदेव अर्जुन स्रिकृष्ण पार्थ सार्ति हनुमान स्राधाव कृष्ण सब के छोटे-छोटे मंदीर यहां पर बनवाए गए हैं और यहां पर भी जानकारे लिखी है यहां पर हिंदु मिशन गीता तिर्थ के ओर से हर वर्ष मंगसर महने के शुकल पक्ष में एकादशी तिथी से अठरा दिन तक गीता जयनती परो मनाया जाता है अंतिन दिन पूरुणा हुटों के साथ बंढारा हो जाता है तो चलिए जो भगवत गीता की जो साक्षी है उस पर्टुरुक्ष का अभी हम दर्शन करेंगे दोस्तों यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर भोति भारत अभ्यूत्थानाम अधर्मस्य तदात्मानाम सुरुजाम्यां परित्रानाय साधुनाम विनाशाय चे दुशकुर्ताम धर्मसंस्थापनार्थाय संभवामी युगे-युगे गीता के जो अठ्रा अध्याय भगवान सिर्कुष्ण ने अर्जुम जी को बताए थे तो वही यही पटवरुक्ष्य श्रीमत भगवत गीता जी के साक्षी मैं आवे आपको पूरा दिखाता हूँ जोतिस्वर वह जग है जहां गीता का जन्मस स्थान और कुरुक्षेत्र का सबसे सम्मानित तिर्थ है ऐसा माना जाता है कि जोध महा भारत जुद्ध जोतिसर से शुरू हूँआ जहां युद्ध की पूर्व संग्दापर अर्जुन को गीता के शासक भगवान स्रीकुष आप देख रहे हैं दोस्तों यह मुर्ति भगवान से कुष्ण अर्जुन को गीता का उपदेश दे रहे हैं यही पवित्रस्तानी जहां गीता का जन्म हुआ था और यह जो मुर्ति है यह बनवाई है आदी शंकराचारे जने निसो सदुसट में बनवाई थी यही आप देख धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे भगवद गीता के जिस दो शब्दों से गीता बनवाई भू दूसी जगा पे हमाया भी कुरुक्षेत्र में यह आप सामने जो मेरे पुराना वते बूक्षे देख है यह 5,000 साल पुराना वताबूक्षे और कहा जाता है कि जब अर्जुन ने अपने बंदु पांडों के खिलाब शस्त्र उठाने से इनकार कर दिया तब इसी पेड की नीचे सिरकुष्ण ने अर्जुन को गीता के अठरा अध्याय सुनाय थे और ये एक ही वटवरुक्ष है जो गीता का साक्षी का प्रमान है हाला कि कुछ लोग इसे जोतिश्वर महादेव भी कहते हैं कहा जाता है कि यहां कभी प्राचिन शिव मंदिर हुआ करता था यहां काश्मिर के एक शासक ने भगवान शिव को समर्पित एक मंदिर बानवाय था जिसे आठरा सो पच्चास में धार्मिक महत्व दिया गया इस जगा पर एक मूर्थी बनी हुई है आप जो देख रहे हैं सामने जो भीड़े और उस मूर्थी में भगवान स्रीकृष्ण रत्पर सवार होकर सार्थी के स्थान पर खड़े हैं और अर्जुन को उपदेश दे रहे हैं और वही अर्जुन हाज जोड़े विनधर्ती पर विनम्रता पुर्वक खड़े हुए इस मूर्थी को सन उननीस सदुसर्ट में जोति सर के कांची कामपोटी पीट के शंकराचार्य द्वारा बनवाई गई है और जोति सर का ये पवित्र स्थान सरस्मत्य नदी के किनारेस्ती थे जो अभी लुपतपराय हुचुकी हो और यहां रात को लाइट एंड साउंड शो चलता है तो इस प्राकार देखिए हमने जोति सर की जान करें दोस्तों अभी जाएंगे आगे की ओर भीश्म पिता महा का जो मंदिर है वहां तो भाविकों की हमेशा बीड से भराई यह परिश रहता है अब इतनी सुबह भी देखिए अभी आठको पांच कम तो भी यहां भाविकों की भीड आप देख सकते हो और हमेशा पर्यटों की भाविकों की इस तरद्धलों की लगबक यहां शुरू रहती है तो ऐसा था हमारा जोती सरका सफर मेंने जितनी जानकारी मुझे मालूम थी उतनी बतानी कि मैंने आपको कोशिश की है तो अभी हम जाएंगे नरकातारी घिश्म कुंड की तरफ दोस्तो जोती सरकाई यूडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए और कमेंट कीजिए देखतेरी ये जगवेंचर जी धन्यवाट प्लीज देखतेरी ये जगवेंचर लाइक की तरफ